हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मुझे उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे हो गए और आप लोग स्वस्थ हो गए। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to improve communication skill. आप किस तरह से अपनी कम्युनिकेशन स्किल को इम्प्रूव कर सकते हैं जिससे आप अपनी बातों को लोगों के सामने रख पाएँ, आप जो बोल रहे हैं वो लोग सुने, कैसे होगा। तो इसके लिए मैंने आपको चार वीडियो दिए हैं। आज मैं आप लोगों से पूछता हूं कि उन चार वीडियो में कितने लोगों ने एक्शन लिया है, कितने लोगों ने काम किया है। तो जवाब आएगा मुश्किल से पाँच से दस परसेंट लोगों ने काम किया है उस पर, बाकी लोगों ने सुन करके छोड़ दिया है। ठीक है, देखो सुन करके छोड़ने से कुछ भी फायदा नहीं होने वाला। अगर आपको लगता है मैं कोई चीज़ें सुन लूँगा सुन लूँगा सुन लूँगा फिर उसको छोड़ दूंगा, उस पर काम नहीं करूँगा, उस पर इंप्लीमेंट नहीं करूँगा, तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। यदि आप भूखे बेड पे बैठे हैं और आप सोच रहे हैं कि मैं तो रसगुल्ला खा रहा हूँ, मैं तो पनीर खा रहा हूँ, मैं तो मोमोज खा रहा हूँ, चाउमीन खा रहा हूँ, मैगी खा रहा हूँ, ठीक है, तो क्या आपका पेट भर जाएगा? जवाब आएगा नहीं भरेगा पेट। इसलिए आपको एक्शन टेकर बनना है, हमेशा एक्शन लेना सीखो, क्योंकि हमारी परवरिश, हमारा एजुकेशन सिस्टम, हमारे आसपास का वातावरण हमें एक्शन टेकर नहीं बनाता है। ठीक है, हमें हमें एक्शन लेने वाला नहीं बनाता है, एक्शन थिंकर बनाता है। ठीक है, एक्शन थिंकर बनाते हैं। हम एक्शन की तरफ सोचते रहते हैं, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, ऐसा वैसा करते करते थोड़ी देर बाद हमारा दिमाग थक जाता है, फिर वो बोलता है चलो ठीक है अब आराम करते हैं। ठीक है, इसलिए एक्शन टेकर बनो। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि देखो एक छोटी सी कम्युनिकेशन स्किल आप सुधारोगे, आपकी जिंदगी बदल जाएगी। ऐसे ही आपने कम्युनिकेशन स्किल सुधारा, ऐसे आपकी जिंदगी बदल गई। ठीक है, आज का जो पॉइंट है वो है शौक पालो। ठीक है, लोग कहते हैं शौक मत पालो, तो मैं कहता हूं शौक पालो और बीमारियों से दूर रहो। आज का पॉइंट है। ठीक है, आपके पास शौक होने चाहिए। शौक कैसे? जैसे मॉर्निंग वॉक करने का शौक, ठीक है, कोई नई स्किल सीखने का शौक लाइक डांसिंग, कोई लैंग्वेज, ठीक है, और फूलों को लगाने का शौक, बागवानी का शौक, ठीक है, पौधों को लगाने का शौक, ठीक है, कुत्ते के साथ बाहर घूमने जाने का शौक, ये शौक होते हैं। ठीक है, और जो जिन लोगों के पास शौक होते हैं ना, जो लोग शौकीन टाइप के होते हैं, उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अधिक होती है। ठीक है, इसको वैज्ञानिकों ने बताया है, और वो मानसिक तनाव से मुक्त रहते हैं। ये चीज याद रखना। ठीक है, तो आज से अपने शौक देखो, तुम्हारे शौक क्या हैं, तुम क्या करना चाहते हो, जो वो उस चीज को आज नहीं कर पा रहे हो, उस चीज पर काम करो। ठीक है, अपने शौक को बढ़ाओ और बीमारियों से दूर रहो। ठीक है, स्वच्छता से रहो, सफाई से रहो, क्योंकि बीमारियां यदि आपके अंदर आएंगी तो वो एक डीमोटिवेशन, एक निगेटिव एनर्जी आपके अंदर प्रवेश कराएंगी। इस चीज को आप लोग याद रखना। तो आज का वीडियो ज़्यादा लॉन्ग नहीं, बस यहीं पर ही वीडियो खत्म हो रहा है। तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये बताना कि कितने लोग एक्शन टेकर हैं और कितने लोग एक्शन थिंकर हैं। नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आपके कमेंट का बेसब्री से इंतजार रहेगा। आज के लिए यहीं तक। Wish you all the best, thank you.